तो चलूब पियार बिचो अगर इस वाले सवाल को देखोगे तो बीच आप फॉलोविंग रिले एक फॉलोव इस डाप फॉलोई निदर लोकस अफ वन प्रोजेक्टायल विट रिस्पेक्ट वह अगर एक प्रोजेक्टायल से देगने तो कैसे दिखाई देगा समय को ना अ टा गया ठीक है तो चलो माल देते हैं एक प्रजक्टाइल हमने ऐसे बिए यह मईंद कर रहा है इसको मैं प्रजक्टाइल फर्स्ट बो तेता हूंने और दूसरा प्रजक्टाइल मुटै कुछ एंग पर कुछ अदर आंगल पर तो चलो माल लो उसको मैंने ऐसे fin can और वह भी कहीं पर लाइंड ही करेगा यहां पर हमको नहीं पता है तो अब यह करते हैं अगर एक प्रजेक्टाइल है और इस पर कोई observer है this is the observer on projectile first और यह दूसरा वाला जो प्रजेक्टाइल है इस पर कोई observer बॉल उस पर कोई observer है ठीक ना यह समय तो यह अब जर्वर अगर एक दूसरे को देखते हैं एक प्रजेक्टाइल से दूसरे प्रजेक्टाइल किस टाइब का पाथ में जाता को नजर आएगा यह हमें पता करना ठीक है तो देखो सिंपली सी बात है अगर तुम देखो कि फर्स्ट अबजरवर और सेकेंड अबजरवर के मोशन को देखो गए इन दोनों प्रजेक्टाइल को तो फर्स्ट में तड़े अब लॉजिक से ही इसको प्रूब कर सकते हो और कि क्या होगा मैंतमेटिकली भी मैं कर दूंगा पहले देखो अगर तुम देखोगे दोनों की आभी चैन्ज नहीं होगी मतलब अगर डिलेटिव विलासिटी एकसी में देखोगे रिलेटिव velocity x-axis में जो की आगे की direction में दोनों की इधर है और ये इधर है तो दोनों की जो relative velocity है वो 0 आ जाएगी ठीक ना relative velocity अगर constant velocity से एक बस जा रही है इधर horizontal में जो की constant velocity जा रही है दूसरी भी constant velocity से जा रही है तो अगर जब constant velocity जा रही है तो एक दूसरे से अगर देखेंगे तो यहां पर यहां पर यह विलोसिटी गर दिखाई दे कान्स्टेंट विलास्टि 거지 अगर यह दोनों से इतली है न होका तो रिवा कोंस्टेंट एक्छी ग़ेसंट जिरम आगा जाएगा तो y-axis में पहले वाले observer के पास vertical downward acceleration है 2, जिसकी value g है और दूसरे वाले के पास भी हो कहीं भी रहे vertical downward acceleration a1 जिसकी value g है तो acceleration of first with respect to second a1 minus a2 देखोगे तो minus यहां से देखोगे तो g minus g that is equal to 0 तो अगर तुम देखोगे तो acceleration in y-axis also relatively 0 है तो जब acceleration है ही नहीं तो जो velocity होगा अगर first second को देखता है या second first को देखे तो velocity क्या आजाएगा constant आएगा क्यों क्योंकि acceleration 0 है अगर velocity कभी भी constant होती है तो path कैसा होता है path straight line होता है मेरे प्यारे बच्चों ठीक ना straight line path में एक दूसरे को जाता होगा दिखाए देगा option number first तो यह तो रहा logically अगर मैं इसी चीज़ को mathematically करो तो आप इसको mathematically भी कर सकते हो इसको solve कर सकते हो पहले के लिए जो सेकेंड मेतड है कि अब सेकेंड मेतड आप इसको mathematically भी कर सकते हो चलो माल देते हैं पहला वाला प्रजेक्टाइल जो है वह कहीं प्वाइंट पर होगा और फॉस्ट वाला प्रजेक्टाइल है और यह एक्स वन वाइवान है ठीक ना और दूसरा वाला प से देखूं तो रिलेटिव एक्स का सेप्रीशन ठीक रिलेटिव एक्स कासेप्रेशन एक्स कोडिनेट एक्स वन टी टाइम बाद अगर मैं देखता हो तो यह जाएगा वं कॉस्ट थीता ओन और एक और कोम्पोनेंं इसका इसकाного इव एक साइन थीटा वन और दूसरे का जो है अगर तुम देखोगे यहां से दूसरे वाली की जो वेलोसिटी आ रही है वो यह जो यूटू यह थीटा टू है तो दूसरे वाली की जो वेलोसिटी आ जाएगी यूटू कॉस्ट थीटा टू और यहां से यूटू साइन थीटा टू यह विलासिटी को रिजवलोगे तो एक्स अक्सीज बात पहले वाले की एक्स कॉडिनेट इतना होगा दूसरे वाले का कितना होगा वाई एक्स का कॉडिनेट है टी टाइम बात तो एक्स कॉडिनेट का जो डिफरेंस है उसको मैं कैपिटल एक्स से डिनूट कर देता हूं क्योंकि हमें पात निकालना है तो पात मतलब होता है एक्स कॉडिनेट और य कॉडिनेट निकाल लेते हैं अगर मैं यहाँ सिमिलेरली य निकालता हूं तो मैं य के लिए क्या यूज करूंगा तो य कॉडिनेट पहले एक का निकालूं दूसरे का निकालूं तो तो similarly अगर मैं यहां पर similarly अगर वाई कोडिनेट निकालता हूं तो पहले का वाई वन आ जाएगा यूँवन साइन थीटा वन और माइनस हाफ जी टी ठीक ना और वाई वाई टू दूसरे का वाई करने यूटू साइन थीटा टू और माइनस हाफ जी टी अस्वार ठीक है तो वाई कोडिनेट कैपिटल वाई से मैं डीनोट कर देता हूं वाई वन माइनस वाई टू तो वाई वन में से वाई टू को जो घटा होगे तो यह टी कॉमन आ जाएगा तो वाई वन यू साइन थीटा वन और माइनस यहां से यू टू साइन थीटा टू यह यहां से दिवाइड कर दूँ तो जो मुझे quantity मिलने वाले टाइम खतम हो गया इव 1 Cos Theta 1 minus u 2 Cos Theta 2 यह यहां से 19 1 थीटा 1 और minus u 2 साइन थीटा 2 और यह जो data यूज हो रहा है यह वाला data time cancel हो गया यह time के respect में चेंज नहीं हो सकता तो इसकी वैलू पूरी क्या constant है तो उसको मैं के बोल देता हूं तो एकस की जो एकस की जो वेल्यू आजाएगी वह की टाइम्स वाई आजाएगी जो कि एक straight line equation है जो origin से pass होगी straight line होगी जिसका जिसका slope है वह one upon k के बराबर होगा और यह origin से pass होने वाली लाइन है तो इस तरह से स्टेट लाइन पार्ट में जाता हुगा नजर आएगा एक दूसरे को ठीक ना आई हो कि यह चमक गया होगा दोनों में तर से थैंक यू बैबाई टेक केर